दोस्तो आज का टॉपिक काफी इंट्रेस्टिंग है क्योंकि आज हम उस जीब के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसने हमें बच्छपन से लेकर आज तक काफी परेशान किया है और कई वार तो हमें तालीब बजाने पर भी मजबूर कर दिया है। दोस्तो मच्छर आकार में जितने छोटे होते हैं उतने ही खतरनाग होते हैं। इस वीडियो में आपको मच्छरों के बारे में काफी इंट्रेस्टिंग फैक्ट बताऊंगा और बताऊंगा कि बिना खून के मच्छरों का अस्तित्व संभव ही नहीं है। तो बने रहे हैं मेरे साथ। फैक्ट नमबर वन फिजिकल बॉडिज आफ मॉस्किटोज। मच्चरों की लंबाई की बात करें तो बहे करीब 16 मिली मीटर लंबे और 2.5 मिली ग्राम बजनी तक हो सकते हैं। दोस्तो मच्चर बले ही काफी छोटा होता है लेकिन ये किसी बड़े जानवर से कम नहीं है क्यूंकि इसके 6 पैर और 47 दात होते हैं जो कि इसके साइच को देखते हुए बहुत ज़ादा हैं। पिर्थवी पर करीब 3500 पिरकार से ज़ादा के मच्चर मौझूद हैं। मच्चर 2 फीट 30 से की स्पीट से उड़ते हैं और ये 40 फीट से ज़्यादा उचा नहीं जा पाते। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि मच्चर काफी समय पहले से ही पिर्थवी पर रह रह रहे हैं। कई बेगैंगों का मानना है कि मच्चर करीब 20 करोट साल पहले दर्ती पर आये थे और तब से अब तक 3500 टाइप के मच्चर हमारे आसपाज रहते हैं। एक स्टडी के अनुसार यदि पूरी पिर्थवी के मच्चरों को किसी फुटवाल के मैदान में रख दिया जाए तो इनकी उचाई करीब 5 किलो मीटर तक हो जाएगी। एक मच्चर अपनी एक डंग से 0.001 से लेकर 0.1 मिली लीटर तक खून चूसते हैं। और एक स्टडी के अनुसार यदि 12 लाग मच्चर आपको एक साथ काटें तो आपके पूरे सरीर का खून चूस जाएंगे। दोस्तों आपको कई वार ऐसा लगा होगा कि मच्चर आपको ही क्यूं सबसे ज़्यादा काटते हैं। इसकी वज़े कहीं आपका विलेट ग्रूप तो नहीं है। जी हाँ दोस्तों ओ विलेट ग्रूप बाले लोगों को मच्चर कुछ ज़्यादा ही काटते हैं। और किसी भी अन रंग की अपेक्चा मच्चर नीले रंग की तरफ ज़्यादा आकरसित होते हैं। ने हाल ही में केला खाया हो। क्या आप जानते हैं कि मच्चरों की सुंगने की सकती इतनी ज़्यादा होती है कि ये 75 फीट की दूरी से भी कारवन डायॉकसाइट सुंग लेते हैं। और कारवन डायॉकसाइट को फॉलो करते हुए हम तक पहुच जाते हैं। उसके बाद हमारा खून चूसकर ही मानते हैं। दोस्तो मच्चर अपने बजन से तीन गुना जादा खून चूस सकते हैं। और जब कभी मच्चर खून के लिए जादा उताबले हो जाते हैं। तो ये कपड़ों में से भी काटने लगते हैं। मच्चर सिर्फ आपको काटते ही नहीं बलकि खून चूसने के बाद आपके उस इसे पर पेशाब भी कर देते हैं। दोस्तो मच्चरों को बच्चे पैदा करने के लिए खून के आवसकता होती है। यदि मच्चर को खून ना मिले तो वो अपनी जनसंख्या नहीं बढ़ा सकते। बिलट गुरूम में प्रोटीन पाए जाता है जो की अंडे वनाने के लिए अत्ती आवस्यक है। इसी कारण केवल मादा मच्चर खून चूसती है और बेचारा नर मच्चर साकाहरी होता है। कमाल की वाद है कि मादा मच्चर की अमर लगवक्त दो महीने की होती है। लेकिन नर मच्चर की अमर केवल पंदरा दिन तक ही होपाती है। मादा मच्चर एक सा तीन सो अंडे देती है और अपने जीवन काल में करीब पान सो अंडे पैदा करती है अब बात करते हैं सबसे जरूरी फैक्ट की हमें मच्चरों से क्यों बचना चाहिए आपको ये जानकर हैरानी होगी की माना वित्यास में जितने भी युद्ध हुए है उन में जितनी मौते युद्ध के कारण हुई है उन से कई ज़्यादा मौते मच्चरों के काटने से हो चुकी है इसका मतलब युद्ध से ज़्यादा तवाही इन मच्चरों से हुई है मच्छों के कारण होने वाली बीमारियों से हर साल करीब 10 लाग लोगों की मौत हो जाती है दोस्तों क्या आप ये जानते हैं एक जगह ऐसी भी है जहां मच्छर कभी नहीं पहुंच सकते उस देश का नाम आइसलेंड है पूरे बिस में एक मात्र ऐसा देश है जहां मच्छर कभी नहीं पाय जाते दोस्तों ये थे मच्छरों के बारे में कुछ अनोके तत वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरू करें और चैनल सब्सक्राइब करें क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट आपके लिए लाता रहता हूँ तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में